Hello everyone, myself Hemant Umre स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल magnet brains पे, जहां पर आपको प्रोवाइड होती है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री, जिसमें अपन पूरे कोर्स कंटेंट तो पढ़ाने ही वाले हैं, जो अभी आपकी ncert में अवेलेबल नहीं है वो भी आपको यहां मिलेगा और डीप में मिलेगा, हर एक लेक्चर में बढ़िया तरीके से आपको समझ में आने वाला है। जैसे कि अगर आपको याद होगा पिछली क्लास में क्या हुआ था सर, पिछली क्लास में मैंने एटम के अंदर जाके तोड़-फोड़ की थी, याद आया कुछ? मैंने कहा था कि डाल्टन ने कहा था कि एटम से छोटा कुछ नहीं, लेकिन मैंने एटम के अंदर बहुत कुछ चीजें निकाल दी थी, याद आया कुछ? न्यूक्लियर रिएक्शन, वही वाली बातें, वो अपना हो चुका था उस लेक्चर में। आज देखिए क्या आ रहा है, discovery Of Electron, पहला सब एटॉमिक पार्टिकल जो मार्केट में आया था, आज उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। कौन लाया था, किस <coughs> किस तरीके से लाया था, वो आज अपन देखने वाले हैं। ठीक है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस बने रहिए, एक नंबर समझ में आने वाला है। ठीक है, चलिए तो सर जहां तक मेरे को पिछली बातें याद आ रही हैं आपकी, आपके डाल्टन अंकल आए थे, मैंने कहा हाँ एक डाल्टन अंकल मुझे मिले थे जो पार्क में घूम रहे थे, उनने अपन को कहा था कि एटम सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट है, एटम जो है इनडिविजिबल पार्टिकल है और एटम जो है वो फंडामेंटल पार्टिकल है। फिर मैंने उसमें न्यूक्लियर रिएक्शन करवाई थी, बहुत सारा काम किया था और मुझे पता चला था कि एटम के अंदर और छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं। कम से कम कितने चार्ज पार्टिकल निकले थे, लगभग 34, लगभग, सबके अंदर नहीं होते लेकिन निकले थे। ये बातें पता चली डाल्टन अंकल को तो वहीं से भग गए थे, वो ग्राउंड वो पार्क छोड़ के ही भग गए थे कि भाई मेरी तो लग गई, अब अब इसने पकड़ लिया, चीजें गलत आ रही हैं। उनकी बस एक बात ही सही थी कि सर एटम फंडामेंटल पार्टिकल है, एटम क्या है, फंडामेंटल पार्टिकल है, बस। उसके बाद वो चल दिए थे। बात समझ पा रहे हैं? अब ये तो पता चल गया सर कि एटम के अंदर कई सारे चार्ज पार्टिकल्स होते हैं, लेकिन सर वो चार्ज पार्टिकल के बारे में भी तो पता करना पड़ेगा कि उनको क्या कहते हैं, कैसे चार्ज के होते हैं, कौन ढूंढेगा, कौन लाएगा, क्योंकि भैया जब तक विशेषताएं नहीं पकड़ पकड़ पाएंगे अपन, तब तक अपन उसको अपना मान नहीं पाएंगे। तो बस वही देखना है discovery of electrons कि बेसिकली इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी। अच्छा, फिर कुछ लोग का क्वेश्चन आता है सर कि सर ये जो इलेक्ट्रॉन है, आप सबसे पहले इलेक्ट्रॉन की बात क्यों कर रहे हो, और कोई नहीं है क्या? तो मैंने कहा भाई सबसे पहले खोज करने वाला कोई भी अगर सब एटॉमिक पार्टिकल था तो वो कौन था सर? इलेक्ट्रॉन। कौन था? इलेक्ट्रॉन। इसकी खोज हुई थी सर 1897 में। किसमें हुई थी सर? 1897 में। और लाया कौन था, पकड़ के कौन लाया था? सबसे पहले ढूंढने वाले साइंटिस्ट जिनने इसको डिस्कवर किया था, सर का नाम था जे जे थॉम्सन।
क्या नाम था सर? जे जे थॉम्सन। ताबड़तोड़ आदमी था एकदम, माशाअल्लाह। अच्छा <clears throat> सर ताबड़तोड़ क्यों? जब मैं इनका वो पढ़ाऊंगा ना मॉडल, तब मैं बताऊंगा कि बहुत तेज आदमी था, और लेकिन था भी सर, वाकई में काम बहुत बढ़िया किया था। तो थॉम्सन सर थे जो 1897 में किसको डिस्कवर किया था? इलेक्ट्रॉन को। अब कैसे किया था, क्या सोचा था, क्यों करने वाले थे, वो देखने वाला हूं। तो चलिए चालू करते हैं। और एक दिन की बात है 1897 के आसपास की, इनको चाय पीनी थी, समा था 8 9 10 बजे के आसपास, बारिश हो रही थी, बढ़िया रेनी सीजन था, है ना, टिम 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 पानी कहाँ गिर रहा था। तो फिर जब ये चाय पीने गए, कहाँ गए होंगे चाय पीने? ठीक है, टपरी पे। अरे यार तुम लोग को टपरी दिखती है क्या? बंदा बहुत शरीफ आदमी था, कुछ ऐसा वैसा नहीं करता था, लेकिन चलो अब आपने बोल दिया है तो बोल दिया है। टपरी पे चाय पीने चले गए। अब भाई बढ़िया बिंदास चाय पी रहा था, बारिश गिर रही थी, एकदम से आवाज आई ऊपर से, तड़ाक, बिजली कड़कने की, जी करते हुए। उनने ऐसे हटके देखा, उनने कहा भाई ये क्या हो रहा है? फिर इधर एक बगल से आई, फिर ये होती रही थोड़ी देर देर में। तो अब भाई का दिमाग खराब, कहता यार ये बिजली कड़क रही है, ये कैसे हो रहा है, और वो भी कड़के जा रही है, ऐसा नहीं कि एक बार कड़क गई, एक दिन का एक बार, दूसरे दिन का दूसरी बार, तीसरे दिन का तीसरी बार, ऐसा नहीं, मतलब बकायदा कड़के जा रही है। देखो थॉम्सन भाई चाय पीते पीते ग्लास रख दिया था और फोकस हो गए थे बिजली पे कि भाई ये बिजली को हो क्या रहा है, नेचर में क्या हो रहा है, ये भैया बादल टकरा रहे हैं और एकदम स्पार्किंग हो रही है। मतलब उनका दिमाग इस बात पर खराब हो गया कि भैया पूरे एटमॉस्फेयर में तो गैसेस हैं, लेकिन उस गैस के थ्रू भी भाई एकदम लाइट देखने को मिल रही है, तड़तड़ाती हुई लाइट देखने को मिल रही है, मतलब हैवी वोल्टेज ट्रैवल कर रहा है। तो उनने कहा यार ये हो क्या रहा है नेचर में। तो अब उनकी बत्ती जली, है ना, बत्ती जली। रात में घर गए, चाय वाय पी के, अब सोचते रहे कि यार जो बिजली ऊपर कड़की थी, क्या उस बिजली को मैं जमीन पे उतार सकता हूं? हाँ सर, जमीन पे उतारना मतलब, मतलब क्या मैं उसको लैब के अंदर बना सकता हूं? समझ रहे हो, ये बना सकता हूं, इसमें बहुत बात है। अब भाई का दिमाग चलने लगा, उनने कहा भाई मैं तो बनाऊंगा, मैं तो बनाऊंगा। तो भाई ने चालू कर दी किसकी खोज? इलेक्ट्रॉन की, जिसके अंदर अभी भाई ने चालू किया क्या बनाने का काम, बिजली बनाने का। मतलब बेसिकली उसको ये वाला अरेंजमेंट लैब के अंदर लेके आना था। अब उसके लिए बहुत सारी चीजें लग रही थी, क्योंकि सर वो जानते थे कि ये बिजली बहुत ऊपर कड़की है, जैसे जैसे आप हाई एल्टीट्यूड पे जाते हो तो वहां पर जो होता है आपका क्या बोलते हैं प्रेशर, वो बहुत कम होता है, दबाव बहुत कम होता जाता है जब आप ऊपर की तरफ जाते हो। तो उन्होंने कहा भाई मैं तो अभी धरती पे हूं, जहां पर प्रेशर ज्यादा है, दबाव ज्यादा है, तो मुझे कुछ ऐसा अरेंजमेंट बनाना पड़ेगा जिसके अंदर प्रेशर कैसा हो, बहुत कम हो। तो उनने क्या करा, एक Discharge Tube लिया, ऐसा ट्यूब लिया, ठीक है, और उसके अंदर एयर रखी वेरी लो प्रेशर पे। किस पे रखी सर? लो प्रेशर पे। इतनी बात क्लियर हुई पक्का? हाँ।
फिर उनने क्या करा, दो मेटल प्लेट लगाई, एक इस साइड एक इस साइड, कोई दिक्कत, और उसको फिर एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया। किससे कनेक्ट कर दिया? बैटरी से। ये वाला जो टर्मिनल है ये देखिए किससे कनेक्टेड है, नेगेटिव वाले से, तो ये नेगेटिव टर्मिनल हो जाएगा। ये वाला पॉजिटिव टर्मिनल है क्योंकि कहां से कनेक्टेड है, पॉजिटिव से। देखिए ना ये पॉजिटिव से, तो ये वाला कैसा टर्मिनल हो गया, पॉजिटिव, और ये वाला किससे कनेक्टेड है, नेगेटिव से, तो इसको क्या कह दिया, नेगेटिव टर्मिनल। जो नेगेटिव टर्मिनल था उसको नाम दे दिया गया कैथोड, और जो पॉजिटिव टर्मिनल था उसको नाम दे दिया गया सर एनोड। क्या नाम दे दिया, एनोड। ये अरेंजमेंट बनाया। लेकिन सर ये जानते थे कि सर जो गैस होती है या फिर आप बोले एयर होती है वो नॉन कंडक्टर्स होती है। नॉन कंडक्टर्स मतलब सर जैसे मान लो उधर वायर पे करंट लग रहा है, ठीक है, और मेरे और वायर के बीच में एयर है, तो क्या वो करंट मुझे लग सकता है? नहीं लग सकता सर, चांस ही नहीं है। लेकिन जाके मैं उस वायर को पकड़ लूं तब तो हिलने लगूंगा, डांस होने लगेगा मेरा, क्या नहीं होने लगेगा, क्योंकि तब मुझे करंट लग रहा है। मतलब जो एयर है वो एक तरीके से क्या है सर, इंसुलेटर का काम करती है। किसका काम करती है? इंसुलेटर का। और भाई ने भी इसके अंदर जो गैस ली थी ना, वो गैस थी इनर्ट गैस। कौन सी गैस थी sir? Inert gas. Inert gas का मतलब होता है जो नॉन रिएक्टिव होती है। कैसी होती है सर? नॉन रिएक्टिव। कैसी? नॉन रिएक्टिव। मतलब एक तो ऑलरेडी एयर इंसुलेटर है और आपको बस चला तो आपने एक नॉन रिएक्टिव गैस और ले ली। क्या ले ली? नॉन रिएक्टिव गैस, जिसमें करंट पास हो ही नहीं सकता। लेकिन सर उसने बोला हो नहीं सकता लेकिन मैं करवा दूंगा। क्यों? मैंने कहा कैसे? उनने कहा ऊपर भी तो देखो बिजली कहां कड़क रही है, एटमॉस्फेयर में, मतलब उस एयर के थ्रू भी करंट पास हो रहा है। मैंने कहा बात तो सही कह रहे हो, लेकिन बस कंडीशन एक रखनी पड़ेगी। क्या? कि ये जो वोल्टेज है ये हाई वोल्टेज होना चाहिए। कैसा होना चाहिए सर? High voltage. अगर आपने यहां पर हाई वोल्टेज ले लिया तो इसके अंदर भी करंट पास करवा सकता हूं मैं, इस गैस को भी कंडक्शन करवा सकता हूं। और वो वोल्टेज ले लिया उनने दस हजार वोल्ट। कितना ले लिया सर? दस हजार वोल्ट। अब पढ़िएगा इधर पे, gases are poor conductor of electricity under ordinary condition. मतलब नॉर्मल कंडीशंस पे वो कैसी होती हैं sir? Insulator. They become conductors at higher voltage and low pressure. अगर आपने वोल्टेज करंट बहुत मात्रा बढ़ा दी और आपने प्रेशर को कम कर दिया तब वो हो जाती है कंडक्शन। जैसे आपके घर में सर सोचिए कितना वोल्टेज आता है, 220, उससे आप क्या फ्रिज चलाते हैं, टीवी चलाते हैं, सब कुछ। इवन कभी आपको अगर थोड़ा सा करंट लग भी गया होगा तो आपने देखा होगा पूरी बॉडी में जलजलाहट हो जाती है, ज़ करके करंट निकल जाता है। सर दस हजार में तो पता नहीं चलेगा, फुआ फुआ हो जाओगे, समझ रहे हो। 220 आपके घर में आता है, मैंने 10,000 वोल्टेज लिया है, बहुत हाई टेंशन लाइन में भी इतना नहीं होता है, आप समझ रहे हैं, इतने बड़े वोल्टेज पे तो कोई भी गैस कंडक्शन कर सकती है। और उस टाइम पे सर इनर्ट गैस कौन सी थी? सर मेरे हिसाब से मुझे लगता है 1897 की बात थी, तब गैस जो निकली थी वो निकली थी हीलियम। तो चांसेस है कि इसके अंदर कौन सी गैस को भरा होगा? हीलियम गैस को भरा होगा। किसको भरा होगा? हीलियम गैस को। बात समझ में आ गई? अरेंजमेंट समझ में आया क्या हुआ? सर पूरी एक ट्यूब ली, उसमें लो प्रेशर गैस, कौन सी gas? Inert gas, discharge tube था, कैथोड एनोड, नेगेटिव वाले को कैथोड नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड, इसलिए नेगेटिव प्लेट, पॉजिटिव से कनेक्टेड पॉजिटिव प्लेट। अब क्या हुआ, माइकल फैराडे को जानते हो ना, माइकल फैराडे भाई का एक एक्सपेरिमेंट हुआ था, उसने ये कहा था जब भी दो मेटल इलेक्ट्रोड को टच करो तो चिंगारी होती है, चिर चिर चिर। आपने कभी किया भी होगा, होता ही है क्या नहीं होती है? तो बस ये भाई यही सोच रहा था, कहता यार मैं दोनों मेटल प्लेट को टच तो नहीं कर सकता, नहीं तो मेरा काम बनेगा नहीं, लेकिन मैं उनको थोड़ी दूर दूर रखता हूं, ठीक है, क्या अब चिंगारी होगी? तो हमने कहा नहीं हो पाएगी, लेकिन मैंने कहा मैं कंडीशन दे रहा हूं ना, भली इनर्ट गैस है तो क्या हुआ, लेकिन ये लो ना वोल्टेज, अब कराओ करंट पास। तो उसने कहा हाँ अब हो सकती है, मतलब इधर से लेकर इधर तक के लिए करंट क्या हो सकता है, ट्रैवल कर सकता है, किसके साथ? इनर्ट गैस के साथ। किसके साथ? Inert gas. मतलब थोड़ा सा इनने माइकल फैराडे का काम भी यूज कर लिया था। और बढ़िया आपको देखने को मिला कि यहां से बहुत सारी बिजली इधर की तरफ निकल निकल के जा रही है, ऐसे ऐसा ये सोच रहे थे, और ऐसी जाए भी रही है। ये सारी रेस इधर वाले टर्मिनल से निकलते हुए कौन से टर्मिनल की तरफ जा रही है? इस टर्मिनल की तरफ। अब लेकिन इसके लिए बहुत सारे ऑब्जर्वेशन करने पड़ेंगे। इस चीज को प्रमाणित करने के लिए मुझे कई सारे जो इनने एक्सपेरिमेंट्स करे उसको आपको बताना पड़ेगा कि सर कैसे आपने मान लिया कि यहां से रेज निकली और वो इधर से इधर की तरफ ही निकली, वो अपन को देखना पड़ेगा, है ना। वो नहीं देखेंगे तो कैसे अपन काम कर पाएंगे। तो ये उनका अरेंजमेंट था, Discharge Tube अरेंजमेंट, जिसमें वो पता लगा रहे हैं कि भैया कैथोड रे है क्या नहीं, और कैथोड रे क्यों हुआ भी मैं आपको और भी बताऊंगा, और इनकी प्रॉपर्टीज क्या है, और इसके अंदर कौन सा चार्ज प्रेजेंट है और उसका नाम क्या है। इतनी बात क्लियर है पक्का? तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बताता हूं कि इनने कैसे कैसे एक्सपेरिमेंट्स दिए थे और उन पे कैसी कैसी बातें अपन को करनी है। क्लियर है यहां तक बात पक्का? एक बार जल्दी स्क्रीनशॉट लो, फटाक से आता हूं। लिया ये स्क्रीनशॉट हुआ पक्का? चलो इसको रिमूव करते हैं। अब आते हैं आगे। सर फिर वही बातें हुई कि जब इस एक्सपेरिमेंट को चालू किया गया तो कुछ यहां से बिजली से जो दौड़ता हुआ कहां की तरफ जा रहा है? एनोड की तरफ। निकला कहां से सर? कैथोड से। इसीलिए इस रेस को नाम दिया गया सर कैथोड रेस। क्या नाम दिया गया सर? Cathode rays. और ये कब हो रही है? जब आप एक दो कंडीशंस लगा रहे हो। दूसरी बात, सफिशिएंट हाई वोल्टेज दे रहे हो, और दूसरी बात आपकी जो गैसेस है यहां पर कैसे पे है? लो प्रेशर पे। इसीलिए इसको नाम दिया जाता है cathode ray experiment. अब इसको प्रूफ करेंगे, आप टेंशन मत लो, पूरा प्रूफ करके लाएंगे, एक नंबर आपके सामने।
देखिए, the streams of particle that move from the cathode to the anode inside the discharge tube on applying sufficient high voltage. कितना वोल्टेज था सर? मैंने बताया था दस हजार volt. And reducing pressure are called cathode rays, और इसी को आगे चल के ये लोग नाम देंगे कैथोड रे पार्टिकल्स। मैं भी आपको बताऊंगा कि ये पार्टिकल वर्ड क्यों आया है, आएगा बिल्कुल आएगा, बराबर आएगा, ठीक है। तो इतना क्लियर है। इस डायग्राम को एक और बार और बनाएंगे और ये जरूर लेंगे, ये स्क्रीनशॉट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जल्दी मारेंगे स्क्रीनशॉट एक। चलिए हो गया पक्का। चलिए तो सर अब ये देख लेते हैं कि इनने कैसे एक्सपेरिमेंट से ये बताया कि इसको अपन नाम देंगे कैथोड रेज। मतलब इनको कैसे ये पता चला कि ये रेज कैथोड से किसकी तरफ जा रही है, एनोड की तरफ। किसकी तरफ जा रही है सर? कैथोड से एनोड की तरफ। तो बहुत बढ़िया एग्जांपल है, जरा सोच के चलिएगा। सर इनने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसमें इसने यूज किया शेडो वाला फिनोमिना। कौन सा फिनोमिना यूज किया? Shadow phenomena. अब इसमें क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए जनरली थॉम्सन साहब जो थे वो क्रिश्चियन थे, तो क्रिश्चियन का जो लॉकेट होता है आपने देखा ही होगा ना, बिल्कुल इस तरीके से ये लॉकेट होता है एकदम, है ना। उस तरीके का उनने कोई एक इंस्ट्रूमेंट लिया या फिर मेटल का लिया और वो ऐसे बीच में रख दिया। देखिए ये बीच में रखा हुआ है, ये आपका कैथोड और ये बीच में रख दिया उनने, रखा। अब इनका फिनोमेना सिंपल सा था, जैसे मान लो सर अगर मेरे सामने लाइट आएगी, मेरे सामने लाइट आएगी तो मेरी शेडो कहां बनेगी सर? पीछे बनेगी। कहां बनेगी? पीछे बनेगी। मतलब आप खड़े हो जाओ वहां पे और लाइट के पास मत रहो, आप वहां खड़े रहो। अगर जैसे ही मेरे ऊपर लाइट आई और शेडो मेरी पीछे बनी तो आप फट से कहते हो कि सर लाइट आगे से आ रही है। और अगर मेरी शेडो मेरे राइट में बन रही है तो लाइट कहां से आ रही होगी? लेफ्ट से आ रही होगी। बात समझ पा रहे हो? जहां से लाइट आती है, जहां से रेस आती है, शेडो उसके अपोजिट में बनती है। बनती है कि नहीं बनती है? बस यही तरीका इनने यूज किया। इनने कहा अगर वो रेस कैथोड से आ रही है तो शेडो बननी चाहिए उस मेटल प्लेट के पीछे। पक्की बात है ना? जैसे मान लो ये मैं हो गया, अगर रेज यहां से आ रही है तो शेडो मेरी कहां बनेगी? पीछे बनेगी कि नहीं बनेगी? तो मतलब अगर इसके पीछे शेडो बन गई तो यह बात कंफर्म होगी, यह बात कबूल करनी पड़ेगी कि रेज कहां से आ रही है, कैथोड से आ रही है, और उसका फिर हम नामकरण करेंगे कैथोड रेज। क्या नामकरण करेंगे अपन? Cathode rays. बात समझ में आ गई? उनने ये किया और सर उनका बैठ गया तुक्का, नैले पे देला, और ये पूरा का पूरा शेडो आपको पीछे मिल गया। देखिए shadow of the metal cross आ गया, सटाक से आ गया। मतलब सारी की सारी कैथोड रेज इधर से आ रही हैं और इस भाई पे टकरा रही थी। जैसे ही इस मेटल प्लेट पे टकराई तो इसने अपनी पूरी शेडो पीछे की तरफ दिखा दी। That proves ये बताती है कि भैया इस रेस का नाम क्या रखा जाएगा? कैथोड रेस। क्या नाम रखा जाएगा? कैथोड रेस। क्यों? क्योंकि ये बात कंफर्म हुई कि ये रेस कहां से निकल रही है? कैथोड से निकल रही है। और किसके तरफ ट्रैवल कर रही है? एनोड के तरफ। कब कर रही है? जब आपका प्रेशर है लो और वोल्टेज है हाई। इसीलिए इनका नाम रखा गया कैथोड रेस। इतनी बात क्लियर हुई कि सर कैथोड रेज नाम क्यों रखा गया और कैथोड की तरफ से रेज क्यों निकल रही है, इसको अपन ने कैसे कंफर्म किया, ऊपर लिखा भी है। When an object is placed in a path of cathode rays, a sharp shadow is produced. This shows that cathode rays travel in a straight line as well as from cathode to anode. ये प्रॉपर्टीज है, किसकी प्रॉपर्टीज है? कैथोड रेज की। किसकी प्रॉपर्टीज है सर? कैथोड रेज की। तो ये वाला एक्सपेरिमेंट I think समझ में आया होगा। अब लेकिन एक और चीज उनको चाहिए। उनने कहा सर एक ऑब्जर्वेशन से तो मैं हाँ नहीं कर सकता कि कैथोड से एनोड की तरफ जा रही, बल्कि ये पूरा जस्टिफाई हो गया था, लेकिन उनने कहा एक और चाहिए सर, एक और दे दो बस, एक और मौका, एक और बार बस पता चल जाए क्या ये यहीं से निकल रही है क्या नहीं निकल रही। तो मैंने कहा ठीक है भाई कर लो, आप क्या करना चाहते हो। तो उनने कहा एक और चीज करूंगा। मैंने कहा क्या? उनने कहा मैं एनोड को पहले छेद देता हूं। मैंने कहा है क्या बोल रहा हूं? उनने कहा एनोड में बहुत सारे छेद कर दो, परफोरेटेड एनोड बना दो। मैंने कहा ठीक है भाई, कुछ तो आपने बोला ऐसा खतरनाक सा, मेरे को आधा वाधा समझ में आया है, लेकिन मैं समझ गया हूं थोड़ा आपका कहना क्या चाहते हो। तो ऐसी एनोड बना दो। ऐसी एनोड का मतलब ये मेटल प्लेट थी एनोड की, जिसमें आपने बहुत सारे छेद कर दिए। क्यों कर दिए कि अगर अब यहां से कैथोड रेज आएंगी तो वो कैथोड रेज इस एनोड से पास हो जाएंगी। क्यों पास हो जाएंगी? क्योंकि आपने इस एनोड पे बहुत सारे पोर्स कर दिए। क्या कर दिए? पोर्स। मतलब ये कहां रखा है पता है आपको? इधर साइड है ना, ये शेडो वाला हटा दो, यहीं पर एनोड थी, यहां पर कैथोड थी, यहां पर थी ना अपनी एनोड, तो वो यहां पर रखा हुआ है ये परफोरेटेड एनोड। मैंने मतलब एनोड में बहुत सारे छेद कर दिए कि अब ये जो रेज आएंगी वो एनोड को पास कर जाएंगी, एनोड को छेदती हुई निकल जाएंगी, एकदम गोली मारती हुई। मैंने कहा ठीक है सर। और इसके पीछे मैंने एक स्क्रीन लगाई। क्या लगाई मैंने इसके पीछे? एक स्क्रीन लगाई, और वो स्क्रीन में मैंने डाला ZnS, zinc sulphide. ये आपने पहले भी सुना होगा। इसको डाला मैंने, क्या डाला? जिंक सल्फाइड। ये एक कंपाउंड है, इसकी मैंने यहां पर पूरी स्क्रीन तैयार करी। ये स्क्रीन कहां पर होगी सर? ये स्क्रीन यहां पर होगी। ये जो दिख रहा है ये स्क्रीन है, ये वाली, ये जिंक सल्फाइड की स्क्रीन है।
दिख रहे हो? ठीक है। <clears throat> अब यहां पर क्या करा, यहां पर मैं एक फिनोमेना देखना चाह रहा हूं सर, फ्लोरेसेंस। क्या है? फ्लोरेसेंस। इसकी स्पेलिंग भी आप देख लीजिएगा थोड़ी सी, बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं। फ्लोरेसेंस क्या होता है? अच्छा, एक और होता है फॉस्फोरेसेंस। ये क्या होता है? एक तो फ्लोरेसेंस होता है और एक होता है फॉस्फोरेसेंस। पहले फ्लोरेसेंस की बात करता हूं, उसके लिए अपन को कौन सी लगती है? ZnS। Sir अब ये होता क्या है? तो मैंने कहा जैसे समझो मैं अगर एक फ्लोरेसेंस मटेरियल हूं तो मान लीजिए मेरे ऊपर अगर कोई लाइट डालेगा, जैसे ही आपने पूरी लाइट मेरे ऊपर डाली, मैं उसको पूरी की पूरी लाइट रिवर्ट कर दूंगा, साथ ही साथ मैं ग्लो करने लगूंगा, साथ ही साथ मैं क्या करने लगूंगा? ग्लो करने लगूंगा। इसको कहते हैं फ्लोरेसेंस मटेरियल। जैसे ही लाइट मेरे ऊपर पड़ी, मैं पूरी लाइट वापस करूंगा, नहीं रखूंगा, चोर आदमी नहीं हूं, पूरी की पूरी लाइट वापस करूंगा और साथ ही साथ मैं क्या करने लगूंगा? ग्लो करने लगूंगा। क्या करने लगूंगा? ग्लो करने लगूंगा। ठीक है सर, बात तो समझ में आ रहा है कि फ्लोरेसेंस मटेरियल क्या होता है, लेकिन इसका कोई एग्जांपल है क्या? मैंने कहा हाँ है। आप अगर मानो हाईवेज वगैरह पे जाते होंगे तो आपने देखा है जगह जगह पे जो सिग्नल बोर्ड्स होते हैं, आप देखना जैसे ही आपकी कार की लाइट उस पर पड़ती है, आपको ऐसा लगता है यार वो पहले से ही चमक रहा है, उसकी खुद की लाइट है। लगा ऐसा कभी क्या नहीं लगा? कभी डिवाइडर्स पे लिखा रहता है अंधा मोड़, वही अंधा मोड़ चमकने लगता है अपन के लिए, लगता है क्या नहीं लगता है, है ना? तो बात समझ रहे हैं आप मैं क्या कहना चाह रहा हूं। वो जितने भी आपके सिग्नल्स यूज हुए हैं उसमें कौन सा मटेरियल होता है? Fluorescence material. कौन सा मटेरियल होता है? Fluorescence material. जैसे ही मेरी कार की लाइट उन पे पड़ी, उनने पूरी लाइट मुझे वापस कर दी और साथ ही साथ वो ग्लो करने लगे। ग्लो करने का मतलब हो गया कि सर वहां पर कोई दिक्कत है, या तो वो डिवाइडर है, या तो फिर वो साइड से दिक्कत है, डेंजर का साइन है, स्पीड को स्लो करिए, जो भी करना है वो सब। तो वो सारे के सारे क्या होते हैं? फ्लोरेसेंस मटेरियल से बने होते हैं। बात समझ में आई? क्योंकि ये सारा एग्जाम्पल सबने देखा होगा, जो रोड पे सारे डिवाइडर्स पे लगे होते हैं, रोड के साइड्स पे लगे रहते हैं, सिग्नल्स बने होते हैं, ऊपर लिखा रहता है भाई यहां से इतने किलोमीटर दूर है, वो भी चमकते हैं। जितनी भी चीज रोडों पे चमक रही है वो सब फ्लोरेसेंस मटेरियल होता है। ठीक है, बात समझ पा रहे हैं? अच्छा, फिर आप लोग एक और चीज जानते हैं सर, वो तो नहीं वो रेडियम जैसा जो होता है वो चमकता रहता है। मैंने कहा अरे मूर्खो, वो रेडियम नहीं होता। पहली बात तो रेडियम एक पता है क्या है, रेडियो एक्टिव मटेरियल है। जब तुम दूसरों को ऐसे करके दिखाते हैं ना, देख देख मेरी घड़ी में रेडियम रखा है, चमक रहा है, साले उससे पहले तुम लोग चमक जाओगे छह बार। रेडियम जो होता है रेडियो एक्टिव मटेरियल है, वो नहीं चमकता है। उसमें एक दूसरी प्रॉपर्टी है, फॉस्फोरेसेंस। क्या होती है? फॉस्फोरेसेंस। अब वो क्या होता है वो मैं अभी इसके बाद बताऊंगा, पहले ये बात समझ में आई फ्लोरेसेंस क्या होता है। फ्लोरेसेंस में अपन कौन सा मटेरियल यूज करते हैं? जिंक सल्फाइड, जिसका काम होता है कोई अगर इसको लाइट देगा तो ये पूरी की पूरी लाइट वापस दे देगा, लेकिन ये भी ग्लो करने लगेगा, ये भी मजे में एकदम बोलेगा अब तो मैं भी सूरज बन गया हूं, चमकूंगा, तो वही वाला।
क्लियर है यहां तक? पक्का? ठीक है। अब क्या हुआ, जैसे ये सारी रेज इस पोरस इलेक्ट्रोड, जिसको एनोड नाम दिया था, परफोरेटेड एनोड, इसको पार करके गई और किससे टकराई? जिंक सल्फाइड की स्क्रीन से। किससे टकराई? जिंक सल्फाइड की स्क्रीन से। तो उसने सारी रेज को पहले तो पकड़ा, फिर वापस फेंका, और जैसे ही फेंका तो मैंने कहा ये लोग खुद ग्लो करने लगे होंगे, तो पूरी की पूरी स्क्रीन कैसी हो गई? ग्लो कर गई। क्या कर गई सर? ग्लो कर गई। That means कि सर कैथोड से कोई ना कोई रेज निकली थी और कहां गई? पोरस इलेक्ट्रोड को पास किया और जाके जिंक सल्फाइड स्क्रीन पर टकराई। इसी साइड चमकी, that means यहीं से आई होगी। अगर इधर चमकता तो कहां से आती? एनोड से आती। तो यह दूसरा यहां पर एविडेंस आ गया कि सर डेफिनेटली रेस कहां से निकल रही है? कैथोड से निकल रही है, और किधर की तरफ जा रही है? एनोड की तरफ। यह किसने हमें कंफर्म किया सर? फ्लोरेसेंस मटेरियल ने, जिसमें अपन ने यूज किया था जिंक सल्फाइड कंपाउंड्स, जिसका काम था सारी रेस को ले लेना, वापस दे देना, लेकिन ग्लो करके। क्या करके सर? ग्लो करके। एक दिखाता हूं एक मिनट के लिए, ये बनाना है क्या आपको? पहले ये बनाओ, जल्दी बनाओ, ये एक स्क्रीनशॉट लो इसको, फिर मैं दिखा रहा हूं। ये देखो, ये ये दिख रहा है, यहां पर ये ग्लो कर जाता है पूरा, ये मटेरियल यहां पर क्या कर जाता है? ग्लो कर जाता है। ये रखा था और यहां पर आपको पूरा का पूरा ग्लो देखने को मिलता है, ग्लो स्पॉट मिलेगा। फेयर एंड लवली लगाई हो जैसे इसने, ऐसा दिखेगा। देखिए, the bright spot proves that the stream made up of particles having negative charge, ये अपन थोड़ी देर में अभी बात कर लेंगे। After passing through the perforated anode the particle strike किससे सर? जिंक सल्फाइड बताया था अभी पीछे, coating and developed a bright spot. कैसा स्पॉट बनाएगा? ब्राइट स्पॉट, जो कंफर्म करेगा कि रेस कहां से निकल रही है? कैथोड से। कहां जा रही है? एनोड के तरफ। इसीलिए इस रेस का नाम रखा गया था कैथोड रेस। बात समझ में आई कि नहीं? मेरे हिसाब से तो क्लियर होगा। तो ये था कौन सा फिनोमेना? फ्लोरेसेंस, ठीक है, फ्लोरेसेंस, जिसमें जिंक सल्फाइड यूज किया। सर तो ठीक है, वो रेडियम वाला क्या होता है सर? फिर जब आपने मना कर दिया कि वो रेडियम नहीं होता तो क्या होता है सर? वहां पर होता है फॉस्फोरस। क्या होता है? फॉस्फोरस। और उस वाले फिनोमेना को बोला जाता है फॉस्फोरेसेंस। क्या बोला जाता है? फॉस्फोरेसेंस। इसको क्या बोला जाता है? फ्लोरेसेंस। उसको बोला जाता है फॉस्फोरेसेंस। अब वो क्या होता है सर? उसका ऐसा, जैसे मान लीजिए मैं फॉस्फोरेसेंस मटेरियल हूं, ठीक है, तो अगर मेरे पे कोई लाइट आई तो मैं उस लाइट को एब्जॉर्ब करते जाऊंगा, समझ रहे हो? क्या करते जाऊंगा? एब्जॉर्ब करते जाऊंगा, पूरी एब्जॉर्ब कर लूंगा। और जब आप बाहर हो गया अंधेरा, बाहर से कोई लाइट नहीं आ रही, अब मैं उस लाइट को फेंकूंगा, अब मैं उस लाइट को फेंकूंगा, तो जो आप सो कॉल्ड रेडियम बोलते थे ना, वो यही होता है।
क्या होता है? यही होता है। वो दिन भर आपसे लाइट लेता है फॉस्फोरेसेंस दिखाने के लिए, और जब अंधेरा हो गया तो उस टाइम पे वो लाइट दे देता है। तो आपके तो चमका रेडियम रेडियम रेडियम, भाई रेडियम नहीं है, नहीं तो तुम तो चमकोगे, इस छेओ को लेके चमक जाओगे, ठीक है। और 200 रुपए की घड़ी में रेडियम नहीं आएगा, ठीक है, ये बात याद रखिए। तो वहां पर कौन सा फिनोमेना होता है? फॉस्फोरेसेंस। अच्छा एक और चीज है, आपने देखा होगा कईयों के बेडरूम में आप अगर गए होंगे, बेडरूम में क्यों जाओगे दूसरों के, ये बात भी है सर, लेकिन चलो मान लो गए होंगे तो आपने देखा होगा कुछ लोगों के ऊपर तारे सितारे ऐसे टंगे रहते हैं, चिपके रहते हैं पूरे कमरे के अंदर, और जब वो लाइट्स ऑफ करते हैं तो बढ़िया पूरे चमक जाते हैं, ऐसा लगता है कि भाई रूम में नहीं बाहर सो रहे हैं। ये चांदनी रात है ना, बढ़िया चांद सितारे सूरज, सॉरी सूरज तो नहीं आएगा रात में, चंदा मामा जो भी है वो सब चमक रहे हैं। तो वो भी कौन सा फिनोमेना है? फॉस्फोरेसेंस। बात समझ रहे हैं? दिन भर वो एनर्जी लेते हैं, एब्जॉर्ब करते चले जाते हैं, चले जाते हैं, चले जाते हैं, जैसे ही अंधेरा हुआ फेंकना चालू, फेंकना चालू। और कौन सा प्रॉपर्टी दिखा रहे हैं? फॉस्फोरेसेंस। अच्छा एक और एग्जांपल देता हूं। <clears throat> ऐसा बोलते हैं गांव में कि बरगद के पेड़ के नीचे नहीं जाना चाहिए, भूत वूत रहता है, चुड़ैल वगैरह ऐसे कुछ कुछ चीजें होती हैं। तो वो ऐसा नहीं है सर, उधर भी साइंटिफिक रीजन है, ठीक है। कभी बताना मत गांव में जाके ये सब, नहीं तो तुम में दो तीन बजाएंगे और कहेंगे चुपचाप घर के अंदर रहो। लेकिन आप सुनो जरा, साइंटिफिक रीजन होता है। कैसा होता है साइंटिफिक रीजन? <clears throat> पहले क्या हुआ करता था, जो भी बड़े सारे ऐसे पेड़ हुआ करते थे, बहुत घने पेड़ होते थे, उनके नीचे क्या होता था कि जो भी लोग की डेथ हो जाती थी उनको दफना दिया जाता था, ठीक है। तो अब बेसिकली वहां पर क्या होता है, जैसे बहुत बड़े बड़े बरगद के पेड़ हैं तो उसके नीचे किसी की बॉडी को दफना दिया गया। तो जब बॉडी को दफना दिया गया तो आप जानते हो बायोलॉजी में आपने पढ़ा है बॉडी दो चीजों से बनी है, एक तो आपकी स्किन, ठीक है, दूसरा आपकी बोन्स। अब स्किन तो क्या होता है, कुछ महीनों बाद डिकम्पोज हो जाती है, निपट जाती है, लेकिन सर बोन को डिकम्पोज होने में कई टाइम लगता है, बहुत सारा टाइम लगता है। और बोन दो चीजों से बनी है, एक कैल्शियम और उसके साथ जो कैल्शियम होता है ना, कैल्शियम दो बोन्स को जोड़ने के लिए लिगामेंट्स होते हैं। लिगामेंट्स जो होते हैं वो फास्फोरस के बने होते हैं। किसके बने होते हैं सर? फास्फोरस के। तो वहां पर दो चीजों का काम हो गया, लिगामेंट सॉरी कैल्शियम और फास्फोरस। और अब मैंने अभी बोला जो आपका एक प्रॉपर्टी होती है, जो मैंने कहा ये तो फ्लोरेसेंस थी, एक होती है फॉस्फोरेसेंस। फॉस्फोरेसेंस में फास्फोरस ही होता है। तो बेसिकली उस बॉडी में क्या पाया जाता है? फास्फोरस। क्या पाया जाता है? फास्फोरस। तो वहां पर कौन सी प्रॉपर्टी दिखाने के चांसेस है? फॉस्फोरेसेंस। क्या दिखाने के चांसेस है? फॉस्फोरेसेंस। अब समझिएगा तो क्या हुआ, बॉडी में नीचे अब क्या बचा, आपका सिर्फ स्केलेटन बचा, क्योंकि स्किन तो गायब हो गई। अब क्या होता है, दिन भर धूप में रेडिएशन आ रहा है, उस धरती पे पड़ रहा है। अब वो रेडिएशन धीरे धीरे कहां चले जाते हैं, नीचे चले जाते हैं, और वो जो स्केलेटन नीचे है वो उसको एब्जॉर्ब करता चला जाता है। क्या करता चला जाता है? एब्जॉर्ब करता चला जाता है। अच्छा सर वहां तो धरती थी, नीचे कैसे चलेगा रेडिएशन? तो मैंने कहा भाई जब आप सीड्स लगाते हो, आप पेड़ लगाते हो, पेड़ का सीड भी तो नीचे लगाते हो, उसको भी तो सनलाइट चाहिए होती है, पहुंच जाती है ना कि नहीं पहुंच पाती? महसूस समझिए मेरी भावनाओं को, वो कहना चाह रहा हूं कि वो रेडिएशंस और वो आपकी सनलाइट नीचे तक भी चली जाती है। कहां तक? वो स्केलेटन तक, जो किससे बना हुआ है? फॉस्फोरस से, और वो सबको एब्जॉर्ब करता चला जाता है। अब मान लीजिए हो गई रात, जब रात हुई तो उसकी अब प्रॉपर्टी एक्टिव होने वाली है कि जो मैंने दिन भर में रेडिएशंस लिए अब मैं उसको निकालूंगा, और जब वो स्केलेटन उस रेडिएशन को निकालता है तो आपको धरती के कुछ पल ऊपर रोशनी दिखाई देती है, और वो रोशनी किस फॉर्म में दिखती है? स्केलेटन फॉर्म में। और स्केलेटन कैसा फॉर्म होता है? बॉडी का फॉर्म। तो आपको यह दिखता है कि बरगद के पेड़ के नीचे आपके बॉडी का स्ट्रक्चर जैसी लाइट जल रही है बाकायदा वर्टिकली। तो आप समझते हो सर वो भूत है, और तीन चार महीने पहले किसी को वहां दफनाया गया था, डेफिनेटली वो उसी का भूत है। लेकिन वहां पर होता क्या है? फॉस्फोरेसेंस, क्योंकि बेसिकली बॉडी के अंदर फॉस्फोरस पाया जाता है और phosphorus is responsible for the phenomena of phosphorescence, जैसे कि zinc sulphide is responsible for the phenomena of phenomena of fluorescence. Clear है? फ्लोरेसेंस करवाने के लिए ZnS चाहिए और फॉस्फोरेसेंस करवाने के लिए फॉस्फोरस चाहिए। एक और होता है जो आप ट्वेल्थ में पढ़ते हो, केमील्यूमिनेसेंस, वो भी फॉस्फोरस की मदद से होता है, और वो क्या होता है वो बात की बात है, ठीक है, बहुत सारी चीजें होती हैं ये सब। तो इतना क्लियर हुआ कि सर यहां पर ग्लो कर गया, that means confirm the cathode rays are moving from cathode to anode. लेकिन अब यहां पर एक दिक्कत और आ गई कि सर यहां लाइट तो जली, लाइट के साथ जलते जलते वो चिड़चिड़ाहट करके आवाज आ गई। मैंने कहा कौन सी आवाज आ गई? कहता सर चिड़चिड़ाहट करके आवाज आ गई। मैंने कहा यार थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है चिड़चिड़ाहट कैसे, तो कहता है सर देखो समझो <clears throat> समझो सर, आप फुलझड़ी देखिए, अरे फुलझड़ी जलाने वाली फुलझड़ी देखिए, फुलझड़ी, तो उसको जब आप जलाते हो तो साथ ही साथ वो आपको क्या रोशनी देती है और साथ ही साथ चिड़ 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 आवाज करता है क्या नहीं? क्योंकि सर वो बारूद है, बारूद जब इधर जलते हुए इधर उधर मूव करता है तो उसके चलते अपन को कैसी आवाज आती है? चिड़चिड़ाहट वाली आवाज आती है, ठीक है। अच्छा उसके लिए मेरे को एक डायग्राम बनाना पड़ेगा, वो देखता हूं। पहले आप इन दोनों पॉइंट्स को नोट डाउन करिए, फिर अपन आगे देखते हैं कि कैसा क्या, ये डायग्राम भी बनाना है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टीज है, किसकी प्रॉपर्टीज है? कैथोड रेस की। तो फटाफट इसको नोट डाउन करो, फिर आगे देखते हैं, जल्दी करो। चलिए नोट डाउन हो गया। चलो सर क्या बात चल रही थी अभी कि सर ये जब यहां पर ग्लो हुआ साथ ही साथ चिड़चिड़ाहट की आवाज आई, हमने कहा यार ये क्या है? तो मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया था सर फुलझड़ी, क्योंकि सर फुलझड़ी जब आप जलाते हो तो आपने देखा होगा रोशनी तो मिलती है, साथ ही साथ वो चिड़ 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 करके पूरा जलता है कि नहीं जलता है। या आपने अनार देखा होगा, जब अनार जलता है तो भाई पूरी रोशनी तो देता है, साथ ही साथ वो कुछ आवाजें करता है, करता है क्या नहीं? वो बारूद होता है सर।
जब बारूद बर्न होता है, पार्टिकल्स, बारूद के पार्टिकल्स होते हैं जो जलने का काम करते हैं, जिससे वो आवाज निकलती है। मतलब सर रेज तो आ रही है, साथ ही साथ कोई पार्टिकल भी है। सेम चीज यहां पर भी इंट्यूशन हुआ इनको कि सर ग्लो तो हुआ, साथ ही साथ चिड़ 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 करके जो आवाज आई, चिड़चिड़ाती हुई आवाज आई, उसमें इनको भी लगा कि सर कैथोड रेज के साथ कोई ना कोई पार्टिकल तो है, कोई ना कोई पार्टिकल तो है। तो यहां से इनको डाउट हुआ। तभी सर अभी ये कंफर्म अगर हो जाएगा पार्टिकल, तो फिर इसको अपन नाम देते हैं कैथोड रे पार्टिकल। जो मैंने कहा था जैसे जैसे गाड़ी आगे भरेगी तो मैं आपको बताऊंगा कैथोड रे पार्टिकल क्या होता है। मतलब ये बात कंफर्म है सर, पार्टिकल तो है, आपने पहले ही बता दिया, तो मैंने कहा लेकिन मैं प्रूफ करके भी बताऊंगा आपको कि वो पार्टिकल क्या है और कैसे आपने बात करी, पक्की बात। तो सर ये डाउट हो गया इनको कि सर अभी तक तो सिर्फ रेस थी, लेकिन रेस के साथ कुछ ना कुछ पार्टिकल है, वो किसने इंट्यूशन दे दिया यहां पर ग्लो के साथ चिड़चिड़ाती हुई आवाज ने। तो सर आप पार्टिकल का क्या करें? तो इनने कहा यार सर एक काम करो, <clears throat> अगर रेज निकल रही है तो किसी को कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर पार्टिकल निकल रहे हैं और अगर पार्टिकल किसी से टकराएंगे तो कुछ ना कुछ चीजें तो पता चलेंगी। तो इनने क्या करा, बीच में देखो कितना बढ़िया काम किया है, इनने बीच में ऐसा लगा दिया, रोलर टाइप का पंखा लगा दिया मान लो ऐसा ये। और इनका कहना यह था कि अगर इधर से रेज आई और रेज के साथ कुछ पार्टिकल्स आए, क्या आए सर, पार्टिकल्स आए, तो ये पार्टिकल्स जाके इस ब्लेड से टकराएंगे और जैसे ही पार्टिकल ब्लेड पे पड़ेगा तो ब्लेड घूम जाएगी, ब्लेड घूम जाएगी तो ये रोलर घूमना चालू कर देगा, कर देगा क्या नहीं कर देगा। जैसे मान लो आपके ऊपर पंखा होता है, देखा है आपने, पंखे पे मैं टॉर्च मारता हूं, क्या टॉर्च से जलता है पंखा? चलता है पंखा? नहीं चलता सर। तो रेस से तो कोई दिक्कत नहीं है, रेस कितना भी पड़ेगी इस पंखे पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन एक पत्थर लूं और अच्छे तरीके से पंखे में मिला के दूं तो पंखा घूम जाएगा कि नहीं घूम जाएगा? घूम जाएगा। तो भाई देखिए क्या लॉजिकल चीजें यूज करी उसने। उसने कहा अब इसको रख दो बीच में और अब चलाओ रेस को, क्या होता है? जैसे ही आपने ये पेडल रखा और रेस चालू करी, सर घूम गया, सर घूम गया, wheel begins to rotate. That means confirm करती है कि कैथोड रे के अंदर कुछ पार्टिकल्स भी हैं और उन्हीं पार्टिकल्स को नाम दिया जाता है कैथोड रे पार्टिकल्स। क्या नाम दिया जाता है? Cathode ray particles. आगे देखिए, when a pedal wheel is placed in the path of cathode rays, the wheel begins to rotate. It shows that cathode ray are made up of material particles. वो रेस किससे बनी है? पार्टिकल से बनी है। उस रेस के साथ कौन आ रहे हैं? पार्टिकल्स आ रहे हैं, और उस पार्टिकल्स ने इस व्हील को रोटेट कराने का काम कर दिया। That means कि कैथोड रेस को अपन एक और नाम से जान सकते हैं, कैथोड रे पार्टिकल। बात क्लियर है? पक्का? अब सर बात यह आई कि सर पार्टिकल है, अगर पार्टिकल है तो मुझे यह बताओ उस पार्टिकल पे चार्ज कौन सा है, या फिर क्या वो न्यूट्रल है, या फिर उस पे कोई पॉजिटिव चार्ज है, या फिर उस पे कोई नेगेटिव चार्ज है। तो बेसिकली अब देखने वाले हैं वो कि कौन सा चार्ज है सर, वो कंफर्म तो करना पड़ेगा। अगर कंफर्म नहीं कर पाएंगे तो दिक्कतें बहुत हो जाएंगी। तो ये वाला एक एक्सपेरिमेंट और देखेंगे। ये सेकंड था, when a pedal wheel is placed in a path of cathode rays the wheel begins to rotate, zoom zoom zoom, और it shows the cathode rays are made up of material particles. Clear है? एक स्क्रीनशॉट इसका लेंगे, इसको नोट डाउन करेंगे, फिर आगे की तरफ बताता हूं आगे की कहानी कैसे चल रही है। चलिए तो नोट डाउन हो गया, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। चलो अब आगे देखना है सर। सर ये बात पता चल गई कैथोड रेज है, कहां से जा रही है? कैथोड से एनोड की तरफ जा रही है। दूसरी बात कैथोड से ही निकलती है और कहां खत्म होती है? एनोड पे। दूसरी बात इनके साथ कुछ पार्टिकल्स भी हैं जिनको नाम दिया गया कैथोड रे पार्टिकल्स। मतलब कैथोड रे एक तरीके के पार्टिकल से बनी है और वो पार्टिकल कौन से कहलाए? Cathode ray particles. अब हमें देखना है सर उसके ऊपर चार्ज कौन सा है, कौन से चार्ज की वो पार्टिकल्स हैं, भैया पॉजिटिव है, नेगेटिव है, न्यूट्रल है, क्या है, तो वो देखना है हमें। तो हमने कहा ठीक है सर उसके लिए भी एक अरेंजमेंट लगेगा। मैंने कहा ठीक है बता देंगे, क्या दिक्कत है। मान लो ये वही अपनी ग्लास ट्यूब थी, यहां पर अपनी कैथोड है, है ना, और यहां पे अपनी एनोड है, ठीक है। अब मैंने क्या करा, इसके अराउंड इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दी। क्या लगा दी सर? इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दी। मान लो ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड का नेगेटिव टर्मिनल कर दिया और ये मैंने यहां पर पॉजिटिव टर्मिनल कर दिया, ठीक है। अब अगर कैथोड रे को यहां से पास कराया, ये कैथोड रेज, तो अगर ये चार्ज पार्टिकल की होंगी तो कहीं ना कहीं तो डिफ्लेक्ट करेंगी, या तो नेगेटिव के तरफ या तो पॉजिटिव के तरफ। और हमको देखने को यह मिला कि इनका डिफ्लेक्शन इस तरीके से था, इस तरीके से सारे डिफ्लेक्शंस देखने को हमें मिले। मतलब पूरी कैथोड रेज किसके तरफ मूव कर रही है सर? पॉजिटिवली चार्ज के तरफ। किसके तरफ? पॉजिटिवली चार्ज के तरफ। और हमने पढ़ा है अगर पॉजिटिव के तरफ कोई आ रहा है that means वो नेगेटिवली चार्ज है। कैसा चार्ज है सर? वो नेगेटिवली चार्ज है। मतलब यहां से प्रूफ हुआ कि जो कैथोड रेज थी, कौन सी रेज थी सर? कैथोड रेज, वो एक पार्टिकल से बनी थी और वो पार्टिकल कैसे चार्ज का है? नेगेटिव चार्ज का सर। तो यहां से यह बात क्लियर हुई कि वो कौन से चार्ज का है? नेगेटिव चार्ज का है।
यही हमारा मुद्दा था जो हमने निकाला कि जो cathode ray experiment मैं कर रहा था, जिसमें पता चला कि कैथोड रे एक पार्टिकल से बना है जिसको नाम दिया कैथोड रे पार्टिकल, जब उसके अराउंड मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड लगाई तो भैया वो मूव कर गई towards positive terminal. That's mean कि कैथोड रे पार्टिकल कौन से पार्टिकल है? नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स हैं। बात समझ में आई? कौन से पार्टिकल्स हैं? Negatively charge particles. और यह बात किसने करी सर? थॉमसन सर ने। थॉमसन सर ने यह कंफर्म कर दिया कि cathode particles, cathode rays particles are negatively charge particles, और इसका ही नाम रखा गया सर क्या? इलेक्ट्रॉन। क्या नाम रखा गया सर इसका? इलेक्ट्रॉन। और ये जो नाम था ना सर, ये एक्सपेरिमेंट थॉमसन सर ने जरूर किया था, लेकिन याद रखना ये नाम उनने नहीं दिया था, ये नाम स्टॉनले ने दिया था। इलेक्ट्रॉन वर्ड जो प्रपोज हुआ था वो किसने दिया था? स्टॉनले ने। इनने बस <coughs> ये बताया था कि कैथोड रेज या कैथोड रे पार्टिकल्स जो होते हैं वो कौन से पार्टिकल्स होते हैं? नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स होते हैं। But the particle is known as electron is said या is given by Stanley. ठीक है, स्टॉनले ने यह बात कही थी। क्लियर हुई यहां तक बात? पक्का? अब यहां पर एक बात देख लेते हैं। When an electric field is applied on the cathode rays, they are deflected towards the positive charge plate. Positive के तरफ चले गए। It shows cathode rays carry the negative charge. यही तो हमारा मेन मुद्दा था कि कैथोड रेज कौन से होते हैं सर? Negatively charge particle. ये देखिए एक्सपेरिमेंट, ये थी कैथोड रेज, ये देखिए सबकी सब कहां आ गई? पॉजिटिव टर्मिनल के तरफ आ गई, नेगेटिव से दूर जाती हुई। क्यों? ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, दोनों एक दूसरे को रिपेल, ए, चल भग रहे भग रहे, लात मारेंगे, भगना चालू हो जाते हैं। और किसकी तरफ चली गई भैया? Negative person always approaches to the positive person, ऐसी वाली बात थी। Opposite poles attract each other, वही वाली बात थी। और यहां पर अपना खत्म होता है हमारा जो थॉमसन भाई का एक्सपेरिमेंट था, Discovery Of Electron, जो इनने चालू किया था वो बिजली को देखते हुए, अरे वो ऊपर वाली बिजली, हाँ बिजली को देखते हुए, और इनने चाहा था कि मैं अपने लैब में वो बिजली को ले आऊं, वो वाली ऊपर जो आती है वो वाली बिजली को ले आऊं। कैसे उस बिजली को मैं इस टेस्ट ट्यूब के अंदर या फिर कैथोड रे अरेंजमेंट में लेके आऊं, Discharge Tube के अंदर। वो जो इनने एक्सपेरिमेंट सोचा था, जिस अप्रोच से उनने चालू किया था, उसमें वो क्या हो गए, पूरे तरीके से कंफर्म हुए। और उन्होंने ये बात भी बताई कि भैया कैथोड रेज जो होती हैं वो एक पार्टिकल से बनती है, वो पार्टिकल्स होते हैं नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल, उन्हीं को नाम दिया गया इलेक्ट्रॉन। तो पैरा सब एटॉमिक पार्टिकल जिसका नामकरण हुआ इलेक्ट्रॉन, और यह भी पता चल गया वो किस तरीके का पार्टिकल है, नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल। इतनी बात क्लियर है पक्का? कोई दिक्कत की बात तो नहीं? इसका स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे।
हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? तो ये था अपना क्या एक्सपेरिमेंट। किसका एक्सपेरिमेंट? जे जे थॉम्सन का। तो इसमें मैंने कई सारी चीजें आपको बताई। जैसे अपन आगे चले, ये बिजली हुई थी, ठीक है। इसके बाद अपन बात करें तो Discharge Tube क्या होता है, वो जो अरेंजमेंट बनाया था उसमें कौन सी गैस ली थी, हीलियम गैस जो इनर्ट गैसेस थी, फिर वो उसको, और वो कब कंडक्शन करेंगी, हाई वोल्टेज पे और लो प्रेशर पे। फिर आगे बढ़े तो कैथोड रे क्या होता है वो देखा था, वो रेज जो कैथोड से किसकी तरफ जाती है, एनोड के तरफ, उन्हीं को बाद में नाम दिया कैथोड रे पार्टिकल्स, क्योंकि हमने देखा वो पार्टिकल्स को लेके चलती है। फिर वही किधर से किधर की तरफ जाती है, तो वो वाला कौन सा एक्सपेरिमेंट था, शेडो वाला, तो शेडो बन गई थी राइट में, that means आगे से रेज आ रही थी। फिर अपन ने एक वो देखा था फ्लोरेसेंस फिनोमेना देखा था, जिसमें जिंक सल्फाइड यूज किया था और यहां पर ग्लो हुआ था, ग्लो के साथ चिड़चिड़ाहट हुआ था, वहीं से फुलझड़ी का केस आया था। और फुलझड़ी से पता चला कि भैया वहां पर पार्टिकल्स भी होंगे, और वो पार्टिकल्स को फिर देखने लगे अपन, वो पार्टिकल्स के साथ हमने सारी बातचीत करी और वो पार्टिकल्स थे तो फिर हम पंखा लगा दिए, पैडल व्हील लगा दिए, वो पैडल व्हील घूम गया, that means confirm हो गया कि कैथोड रेज के साथ वो पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं, जिनको अपन नाम देते हैं कैथोड रे पार्टिकल्स। दूसरी बात, फिर हमने कहा वो पार्टिकल्स कौन से चार्ज के हैं, तो हमने इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दी और इलेक्ट्रिक फील्ड ने कंफर्म कर दिया the particles are of negatively charged particles and that is called electrons. तो पहला सब एटॉमिक पार्टिकल्स हमारा यहां पर हुआ समाप्त। कहानी समझ में आई? थॉम्सन भाई की वो एक छोटी सी बाहर जाने से चाय पीने तक की कहानी कितनी बड़े लेवल तक गई, और आज जिसको आप इलेक्ट्रॉन के नाम से जानते हैं वो कहानी यहां पर समाप्त है। मजा आया होगा, कहीं कोई दिक्कत आई तो प्लीज मुझे बताइए, कोई भी दिक्कत हो, ठीक है, ये नहीं आया वो नहीं आया तो फिर देखूंगा, जब मैं आगे के लिए रहूंगा तो मैं उसमें समझाता हूं फिर आपको, ठीक है। और अगर सारी चीज बढ़िया लगी है तो बने रहिए मेरे साथ और magnet brains के साथ, जहां पर आपको प्रोवाइड होती है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री। यूट्यूब पे तो आप मजे ले ही रहे हैं, साथ ही साथ अगर आप चाहें तो magnet brains की वेबसाइट पे जाके भी ये सारे वीडियोस देख सकते हैं, जहां पर क्वालिटी कंटेंट आपको बहुत बढ़िया मिलने वाला है। दूसरी बात, मोबाइल ऐप के थ्रू भी आप देख सकते हैं। बाकी आप जानते हैं हमारे टॉपर्स और हमारे टॉप कोर्सेस, magnet brains आपके लिए लेके आया है टॉप कोर्सेस। इंग्लिश मीडियम की बात करता हूं तो cbsE, जहां आप मुझसे मिलते हैं रोज आठ बजे, क्लास 11th की chemistry, spoken English, CUT, NTSE, olympiad जैसे कोर्सेज भी सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। हमारे magnet brains का हिंदी मीडियम चैनल भी है, जहां पर CBSE, UP board, Bihar board और एमपी बोर्ड जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए सर। तो ये नया चैप्टर है, नई शुरुआत कर रहे हैं, बहुत तरीके से कर रहे हैं। हर एक चीज मैं आपको बताऊंगा कहानी के फॉर्म, इंटरेस्टिंग फॉर्म में आपके लिए। बस आपका काम है हर चीज को नोट डाउन करना है। सर यहां से क्वेश्चन आता है, कैथोड रेज क्या होती है वो पूछता है, Properties Of cathode rays क्या होती है, Discharge Tube क्या होता है, ये सब पूछता है। तो भैया नोट्स बढ़िया बनाइएगा, जो भी यहां लिखा होता है सब आपकी कॉपी में लिखा होना चाहिए।
ठीक है। और फिर जब लाइव सेशन में आऊंगा तो सब देखेंगे, सब बातचीत करेंगे, जो भी डाउट्स होंगे सब निपटा डालेंगे, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। तो मिलते हैं फिर कल नेक्स्ट लेक्चर में, वो भी फाड़ू होने वाला है। मिलते हैं कल रात को 8 बजे। जब तक के लिए थैंक यू सो मच।